Welcome back to new video. मेरा नाम है सत्यम सिंह और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Learn With Learner के स्टडी प्लेटफॉर्म पे। आशा करता हूँ लास्ट मोमेंट पे आप लोग अपनी पढ़ाई पे एकदम फोकस किए होंगे और लगातार आप लोग का एक कमेंट आ रहा था कि यूपी स्पेशल करा दीजिए, जब इस पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो आज हम 100 टॉप यूपी स्पेशल क्वेश्चन करने वाले। तो हम शुरू करते हैं क्लास को बिना समय गंवाए और आप बस क्लास पे फोकस करिए। उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की जो सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है वह है गन्ना की। लास्ट मोमेंट पे हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे, हम बस क्वेश्चन जल्दी से जल्दी करके कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। उत्तर प्रदेश के मध्य कृषक क्षेत्र में सांस्कृतिक केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रयागराज। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा सबसे बड़ा स्थान है? तो इसका आप लोग उत्तर दीजिए कि किस धार्मिक सम-, समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा सबसे बड़ा स्थान है। तो इसका राइट आंसर होगा सिख। सभी को पता होगा कि पहले, दूसरे और तीसरे का इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र योजना कब शुरू हुई थी? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि शिक्षा मित्र योजना कब स्टार्ट हुई, क्योंकि शिक्षा से जुड़ा हुआ। तो 2000 और 2001 में ये योजना शुरू हुई थी, इसे आप लोग रट लीजिएगा। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू हुई? तो उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना 18 जून 2002 को स्टार्ट हुई। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत क्या है? तो उत्तर प्रदेश का जो प्रमुख लोकगीत है वह बिरहा है, इसे याद रखिए आप लोग। निम्नलिखित में से किस उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार और लक्ष्मण पुरस्कार दोनों प्राप्त हुए? तो यह मोहम्मद कैफ। और आप सभी को पता होगा कि मोहम्मद कैफ क्रिकेट से जुड़े हुए। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में किसान भाई योजना कब शुरू हुई? तो किसान भाई योजना 1992 में स्टार्ट हुई थी। निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा चावल, क्योंकि इसमें पश्चिम बंगाल पहले पे, बाकी गेहूं, जौ और गन्ना में उत्तर प्रदेश पहले पे है। अर्जुन बांध नाहर से उत्तर प्रदेश का लाभान्वित जिला कौन सा है? तो हमीरपुर अर्जुन बांध से लाभान्वित है। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा किस आयु वर्ग के बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराने की प्राथमिकता दी जा रही है? तो 14 वर्ष के आयु वाले बच्चों को दी जा रही है। और आर्टिकल अमेंडमेंट 86 2002 में संशोधन करने के बाद आर्टिकल 21 ए में इसको जाड़ा, डाला गया है, तो ये भी देख लीजिएगा। शिक्षा से जुड़ी चीज़ें आप लोग याद करिएगा। हिंडाल्को कहाँ पर स्थापित है? तो हिंडाल्को जो है वह रेणुकूट सोनभद्र में स्थापित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश के किस जिले में महर्षि वाल्मीकि का आश्रम स्थापित है? तो वह बिठूर। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई है? तो वह ललितपुर।
इसी तरीके से उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए क्वेश्चन देखने को मिलते, तीन से चार क्वेश्चन यहाँ से हमें देखने को मिलने ही मिलना है। उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा कहाँ पर स्थापित है? तो उत्तर प्रदेश के नरोरा में परमाणु ऊर्जा स्थापित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह है जायस में। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ कारखाना कहाँ पे स्थित है? तो वह है Modi Nagar, option number C. Uttar Pradesh में सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की जो सर्वाधिक लंबी नहर है वह है शारदा नहर। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ है? तो आप सभी को पता होगा कि उत्तर प्रदेश का जो राजकीय नृत्य है वह है कथक और उसका जो संस्थान है वे लखनऊ में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु क्षेत्र की संख्या कितनी है? तो नौ है। क्लाइमेट जोन की संख्या जो है नौ है। धुरिया किस जिले का लोक नृत्य है? तो धुरिया बुंदेलखंड का लोक नृत्य है। और इसी तरीके से क्वेश्चन बनता है कि कौन सा लोक नृत्य कहाँ पे या फिर क्या कहाँ पे गाया जाता है उत्तर प्रदेश में, तो हम उसी तरीके से क्वेश्चन शामिल किए। निम्नलिखित में से कौन सा जनपद प्रयागराज जनपद से सीमा नहीं बनाता है? तो वह है सोनभद्र। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल किस आम की प्रजाति का है? तो दशहरी आम के। आप सभी को पता होगा कि उत्तर प्रदेश आम के उत्पादन में भी पहले पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में रेल कोच फैक्ट्री का स्थापना कहाँ पे हुई है? तो आप सभी को पता होगा कि D L W R R C, जिसका नाम बदल के अभी बी एल डब्ल्यू कर दिया गया है, तो ये भी करंट का टॉपिक है। और मडुआडीह स्टेशन का नाम बना बदल के बनारस स्टेशन कर दिया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में किस उद्योग में सबसे अधिक रोजगार है? तो उत्तर प्रदेश के हथकर हथकरघा उद्योग में सबसे अधिक रोजगार है। एटा जिला किस मंडल में है? तो एटा जिला अलीगढ़ मंडल में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं रहा है? तो ये होगा प्रमोद तिवारी। हालांकि ये सब क्वेश्चन नहीं बनना चाहिए इतना ज़्यादा डीप। भारत में चावल के कृतक कृषक क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का स्थान रहा है, तो वह पहले स्थान पे। हालांकि धान उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहले स्थान पे है, ये याद रखिएगा। दो हज़ार ग्यारह जनगणना जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश जनसंख्या घनत्व कितना है? तो आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग मीटर और सबसे ज़्यादा जो जनगण जनसंख्या घनत्व है वह है बिहार का, तो इसे याद रखिएगा। और केंद्र शासित प्रदेश में पूछ दे तो वह रहेगा दिल्ली। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति की जनसंख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो वह थारू जनजाति। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो उत्तर प्रदेश में लोकसभा की जो है वह सौ सीटें, विधानसभा की है चार सौ तीन सीटें, विधान परिषद की है सौ सीटें, जबकि लोकसभा की अस्सी सीटें। सॉरी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर कितनी थी? तो वे थी 57.2%। उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो रामगंगा बांध उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, निम्नलिखित में से किस जिले में यूरेनियम उपलब्ध है? हालांकि ये क्वेश्चन हमने ऊपर कर लिया है, ललितपुर में। फिरोजाबाद किस उत्पादन के लिए मशहूर है? तो फिरोजाबाद चूड़ियों के उत्पादन के लिए मशहूर है। और ऐसा क्वेश्चन देगा कि हथकरघा के लिए कौन सा जिला है, चूड़ियों के लिए कौन सा है, शीशे के लिए कौन सा जिला महत्वपूर्ण, तो ये चीज़ें देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा लोकगीत उत्तर प्रदेश का नहीं है? तो ढोला मारू उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है, और कजरी बिरहा और रसिया उत्तर प्रदेश का, और बिरहा सर्वाधिक लोकप्रिय है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ढोला मारू नहीं है। सैयद सालार मेला किस जिले में लगता है? तो सैयद सालार मेला बहराइच में लगता है। और इंपॉर्टेंट यूपी के मेले आप लोग देख लीजिएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय उत्शोषण संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो वे भी लखनऊ में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बखीरा पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो बखीरा पक्षी अभ्यारण्य बस्ती में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से किस स्तूप स्थल से भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना का संबंध नहीं रहा है? तो सांची के स्तूप से नहीं रहा। बाकी सारनाथ आप सभी को पता होगा कि बुद्ध धर्म से जुड़ा एक महत्वपूर्ण स्थान है जहाँ पे इन्होंने सबसे पहले उपदेश दिया था। 2021 में पूछा गया था क्वेश्चन। भारत में उत्तर प्रदेश किस पैदावार के लिए सबसे बड़ा उत्पादक है? तो खाद्यान्न पैदावार के लिए सबसे बड़ा उत्पादक रहा है भारत में उत्तर प्रदेश। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों की प्रसिद्ध स्थल कौन सी है? तो कौशाम्बी है, और आप सभी को पता होगा कि ये इंपॉर्टेंट है बौद्ध और जैन दोनों के लिए। उर्दू को किस वर्ष उत्तर प्रदेश की दूसरी आधिकारिक भाषा मानी गई? तो उन्नीस सौ नवासी में माना गया था। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, आप लोग इसे याद कर लीजिएगा जरूर से। उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन ग्रीन कब लागू हुआ? तो ऑपरेशन ग्रीन 1 जुलाई 2005 में लागू हुआ था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के ब्रजमंडल का संबंध किस लोक नृत्य से? तो ब्रजमंडल का संबंध है चारकुला से। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग केंद्र कहाँ पे है? तो दिया सलाई उद्योग केंद्र है बरेली में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना कहाँ पे की गई? तो ये करेंट का टॉपिक भी है, तो ग्रेटर नोएडा में नॉलेज पार्क की स्थापना की जा रही है और फिल्म सिटी भी बनाई जा रही है। उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान स्थित है, तो स्थापित है तो प्रयागराज। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लखनऊ डीम्स विश्वविद्यालय किस वर्ष बना? 2001 में। विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किस वर्ष में हुआ? तो दिसंबर 2005 में। उत्तर प्रदेश किस शहर में महात्मा बुद्ध ने संघ में स्त्रियों की प्रव्रज्या की अनुमति दी थी?
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संकिसा में। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किसे लखनऊ के सांस्कृतिक क्रियाकलापों में योगदान नहीं दिया गया? तो मेहंदी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश में मूल्य वर्धित कर वेट कब लागू हुआ? तो वेट एक जुलाई 2008 को लागू हुआ था, जबकि जीएसटी आने से वेट खत्म हो चुका है। जीएसटी एक जुलाई 2017 को लागू हुआ था, संविधान संशोधन एक सौ इक्यावन था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्तर प्रदेश में कहाँ आयोजित है? तो सुलह कुल आगरा में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश में उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की तो छठे पंचवर्षीय योजना में। आप लोग पंचवर्षीय योजना देख लीजिएगा, बारह बारह है, बारह देख लीजिएगा, एक क्वेश्चन बन सकता है। उत्तर प्रदेश तथा पूर्वी पश्चिम गलियारे मिलते हैं, उत्तर उत्तर दक्षिण तथा पूर्वी पश्चिम गलियारे कहाँ मिलते हैं? तो वह है झांसी में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना कहाँ पर स्थित हुई? तो वह लखनऊ में। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि की दर औसतन कितनी रही है? तो सबसे अधिक रही है उन्नीस सौ इकहत्तर से इक्यासी के बीच में। हम आते हैं फिर से अपने क्वेश्चनों पे। उत्तर प्रदेश में नगरीय जनसंख्या की उच्चतम वृद्धि रही है तो उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार एक में रही। हालांकि इस बार सेशन आएगा तो ये डाटा चेंज होने की बहुत प्रबल उम्मीद है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है तो ब्राजील और इंडोनेशिया। निम्नलिखित में कौन सा उत्तर प्रदेश का परा, परागत उद्योग है? तो चीनी। सबको पता होगा गन्ना उद्योग में भारत उत्तर प्रदेश भारत ही नहीं विश्व में पहले स्थान पर आता है। उत्तर प्रदेश सरकार को आय का सबसे बड़ा भाग किससे प्राप्त होता है? तो यह व्यापार कर से। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश में कौन सा प्रथम संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ? तो इसका ऑप्शन होगा बी, भातखंडे हिंदुस्तान संगीत महाविद्यालय। पिछले दो दशक में उत्तर प्रदेश जनसंख्या वृद्धि का कारण क्या रहा है? तो स्वास्थ्य सुधार और बीमारियों का नियंत्रण। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो वह है प्रतापगढ़। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा घराना नृत्य संस्कृति से संबंधित है? तो देवा शरीफ। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले का है? तो यह गाजियाबाद। और सबसे ज़्यादा अगर पूछे कि किस जिले में लोग रहते हैं तो यह रहेगा प्रयागराज। उत्तर प्रदेश में किसे विद्वान ने उत्तर प्रदेश ने किसे विद्वान ने उन्नीस सौ सतहत्तर में विश्व संस्कृत सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो किसे क्या किस विद्वान ने होना चाहिए यहाँ पे? तो इसका राइट आंसर होगा बद्रीनाथ शुक्ला। भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब स्थापित हुआ? तो आगरा में स्थापित हुआ था। कहाँ हुआ? तो आगरा। और कब स्थापित हुआ? तो अठारह सौ छियालीस में। संपूर्णानंद कारागार परीक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो वह लखनऊ में। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में सॉरी लखनऊ में स्थित भारत भारत खंडे हिंदुस्तान संगीत महाविद्यालय का पहले नाम क्या था? तो marriage college of Hindustani music उसका पहले नाम था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब हुई? तो चौदह सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को हुई थी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पशुपालन विभाग की स्थापना कब हुई? तो पशुपालन विभाग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवालीस में। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वर्ष 2018 में इलाहाबाद जिले का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो प्रयागराज कर दिया गया। हालांकि यह पुराना हो गया है लेकिन करंट का टॉपिक था पहले। अमरोहा को उत्तर प्रदेश का सत्रहवां जिला बनाया गया, तो इसका नाम क्या रखा गया? तो ज्योतिबा फूले नगर। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई? तो 2002-2003 में हुई थी। उत्तर प्रदेश प्रकाशन विभाग द्वारा कौन सी मासिक पत्रिका प्रकाशित की जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा कि इनमें से सभी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, उत्तर प्रदेश चलचित्र विभाग की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई। उत्तर प्रदेश के प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित मासिक पत्रिका नया दौर किस भाषा में है? तो नया दौर उर्दू में प्रकाशित की जाती है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो पहली महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी और भारत के भी पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। देश की सबसे बड़ी भूल भुलैया उत्तर प्रदेश में कहाँ पे है? तो लखनऊ इमामबाड़ा। भारत का पहला पुल कहाँ और किसके द्वारा बनाया गया? तो भारत का जो पहला पुल है उसको लखनऊ में गोमती नदी पर जे जे जेसम कंपनी द्वारा बनाया गया। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला है फर्रुखाबाद। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी गंगा है, जो उत्तर प्रदेश में बिजनौर से एंटर करती है तथा बलिया में बलिया से निकल जाती है। और इसके किनारे जो भी शहर हैं उसमें बनारस सबसे इंपॉर्टेंट शहर है बसा हुआ। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? तो आगरा में स्थित है। उत्तर प्रदेश में प्रथम विश्वविद्यालय कब और कहाँ स्थापित हुआ? तो प्रयागराज यूनिवर्सिटी जो है वह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी अठारह सौ सत्तासी में। वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट कॉलेज किस जिले में स्थित है? तो गोरखपुर में। और वीर बहादुर सिंह यूनिवर्सिटी पूछ दे कहाँ पे है? तो वह है जौनपुर में। एरोनॉटिकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट किस नगर में है? तो वह है लखनऊ में। आचार्य नगेंद्र देव बौद्ध विद्या संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो वह अयोध्या में। वर्तमान 2022 में उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो इस समय उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिला है। स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? तो यह है सहारनपुर। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पे है? तो बेतवा नदी पे स्थित है। उत्तर प्रदेश के शारदा नहर प्रणाली का विकास कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में इसका विकास किया गया था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, उत्तर प्रदेश जिला पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? तो पाँच साल होता है। वर्तमान उत्तर प्रदेश में वर्तमान 2022 में कितनी पंचायत समितियां हैं? तो छः पंचायत समितियां हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणतम जिला कौन सा है? तो वह है सोनभद्र। कौन सा नगर तालन नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? तो है अलीगढ़। अकबर की रानी जोधाबाई किस का महल कहाँ स्थित है? तो वह फतेहपुर सीकरी।
ज्ञानपुर तहसील किस जिले में स्थित है? तो ज्ञानपुर तहसील संत रविदास नगर जिले में स्थित है, जिसको भदोही कहा जाता है। इसे याद रखिएगा आप लोग। अगर ये सीधे सीधे पूछ दे कि संत रविदास नगर का दूसरा नाम क्या है, तो यह भदोही जिला, जो बनारस से अलग होकर बना था। तो ये इंपॉर्टेंट सौ क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं और इसकी हम एक या दो क्लास और लाएंगे जिसमें यूपी स्पेशल और सारी चीज़ें कवर करेंगे। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, पढ़ते रहिए। जय हिंद।